नमस्कार दोस्तों, welcome to hard and deep physics with Hardeep sir. देखिए दोस्तों, आप सबको पता है कोई भी कंपटीशन का जो एग्ज़ाम होता है उस एग्ज़ाम के अंदर general science के क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। आप चाहे SSC की बात करो, Railway की बात करो, पटवार की बात करो, first grade, second grade, constable, कोई भी एग्ज़ाम दे लीजिए, हर एग्ज़ाम के अंदर आपको general science ज़रूर मिलती है। और आज जो हम बात करने वाले हैं general science का पहला लेक्चर आज हम जो है वहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं और इस तरीके से इनकी सीरीज चलेगी और कुछ तीस या बत्तीस लेक्चर के अंदर हम आपको general science कोशिश करेंगे सारी कंप्लीट करवाने की, क्योंकि general science में देखिए तीन पार्ट होते हैं, Physics भौतिक विज्ञान, केमिस्ट्री रसायन विज्ञान और बायोलॉजी जीव विज्ञान। ठीक है दोस्तों, आप क्योंकि आज पहले दिन और पहला लेक्चर सुन रहे हो, आपको हम बता दें कि telegram ग्रुप जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर हर लेक्चर के नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, प्लस व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, आप व्हाट्सएप नंबर पर भी क्लिक कर सकते हो, व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हो और वहाँ पर भी व्हाट्सएप ग्रुप पे आपको ऐड कर दिया जाएगा और वहाँ भी आपको जो है नोट्स जो है वो रेगुलर तरीके से मिलते रहेंगे। तो देखिए जो आर्ट्स के स्टूडेंट होते हैं उनमें होता है कि general science मुश्किल लगता है, लेकिन हम उनको बिल्कुल ईजी बना देंगे। देखिए शुरू करते हैं। आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे Physics को पहले पूरा करेंगे कुछ दिनों में, हफ्ते एक के दस दिनों में, भौतिक राशियाँ। देखिए आज हम बात करेंगे भौतिक राशियों की कि क्या होती हैं। तो देखो समझने की कोशिश करना, बिल्कुल सिंपल सी बात। कोई भी चीज़ हमें किसी चीज़ का गुण बताना है तो हम कैसे बताएंगे, भौतिक राशियों से बताएंगे। अब देखिए दो गुण होते हैं, किसी आदमी के बात करो काला है कि गोरा है, तो ये गुण तो काला गोरा रंग, गुण का एक नाम क्या होगा, रंग, कि रंग गुण का नाम है। बंदा काला है या गोरा, वो आगे उसके दो पार्ट हैं, काला गोरा रंग के। फिर कोई कहे ठंडा है कि गर्म, तो आप क्या बताओगे, ठंडा और गर्माहट ऐसे कहोगे ये चीज़ ठंडी है ये गर्म है, उसको मापोगे किसमें? <clears throat> इस गुण को क्या कहते हैं, ताप, यानी कि ताप वो गुण है जो ठंडक और गर्माहट के बारे में हमें बताता है, कितना ठंडा है या कितना गर्म है, वो कौन बताता है, ताप बताता है। इसी तरीके से हल्का है कि भारी, तो हल्का है या भारी उसका हमें ज्ञान कौन करवाता है, द्रव्यमान करवाता है, द्रव्यमान करवाता है। देखिए द्रव्यमान और भार में अंतर होता है बेटा, ये बात हम आपको कंफर्म कर देंगे नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा उसमें द्रव्यमान और भार के बारे में हम अंतर बताएंगे सेकंड लेक्चर के अंदर। ठीक है, फिलहाल आपको समझना है द्रव्यमान जो होता है वो बताता है हल्का है कि भारी, है ना। फिर मीठा खारा, इस तरीके से ये सारी चीज़ें क्या हैं, गुण बताती हैं। द्रव्यमान बताता है हल्के भारी का गुण, तो द्रव्यमान भी एक भौतिक राशि होगी। तो वही चीज़ किसी वस्तु के गुण को प्रदर्शित करती है, यानी कि ये किसको गुण प्रदर्शित करती है, वस्तु के गुण को।
एक भौतिक राशि एक ही गुण दर्शाती है। अब ये भी ध्यान रखना, जैसे ताप है तो ताप एक, ताप क्या करेगी, एक ही गुण दर्शाएगी, गर्म या ठंडे होने का गुण, है ना, यानी कि वो गुण क्या है, गर्माहट या ठंडक का गुण बताती है। और द्रव्यमान हल्के भारे का, और द्रव्यमान ये तो है नहीं कि द्रव्यमान गर्माहट ठंडक भी बता दे, तो नहीं, है ना। इस तरीके से जैसे इसमें भौतिक राशियों में मेन जैसे ताप आ गया, समय भी भौतिक राशि है, लंबाई हो गया, कितनी दूर है लंबाई बताने के लिए, नेड़े है कि दूर है, नज़दीक है कि दूर है, निकट है कि दूर है, वो बताने के लिए लंबाई। बल हो गया, बल, संवेग, ये हैं, इनके बारे में आगे हम स्टडी करेंगे, है ना। फिलहाल आपको इतना ध्यान रखना है। तो क्लियर होगी बात, भौतिक राशियाँ क्या होती हैं, जो गुण को प्रदर्शित करती हैं उनको भौतिक राशियाँ कहते हैं। अब देखिए मेनली जो स्टडी करते हैं भौतिक राशियाँ, आपको ध्यान रखनी है हम दो प्रकार की, हाँ आगे और भी पढ़ते हैं लेकिन फिलहाल आज के लिए दो प्रकार की पढ़ेंगे। भौतिक राशियाँ जनरली कितने प्रकार की पढ़ते हैं हम, दो प्रकार की भौतिक राशियाँ स्टडी की जाती हैं। पहली हम बात करते हैं मूलभूत भौतिक राशियाँ। देखिए मूलभूत भौतिक राशियाँ वो होती हैं फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज़, जो खुद से बन के बनी होती हैं, उसको कोई बनाता नहीं है। अब जैसे मैं बात करूं आपको समय, क्या समय किसी से बना है? नहीं, समय खुद से ही बना है। तो वे भौतिक राशियां जो अपने आप से बनी होती है, जिसको कोई दूसरा नहीं बनाता, जो अपने आप से होती हैं, उनको क्या कहते हैं, मूलभूत भौतिक राशियां। तो मूलभूत भौतिक राशियों की संख्या भी आपको याद रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट। कितनी संख्या इनकी? सात है। मूलभूत भौतिक राशियों की संख्या कितनी है? सेवन, उनकी संख्या कितनी है? सात है। तो हम बात करते हैं मूलभूत भौतिक राशियां जो सात हैं वो कौन-कौन सी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले तो द्रव्यमान ही आ गया, तो द्रव्यमान वही हो गया, हल्का और भारी बताएगा। द्रव्यमान का किलोग्राम में मापते हैं, दस किलोग्राम है कि बीस किलोग्राम है, है ना, ग्राम में भी होता है, किलोग्राम में भी होता है, और आपको पता है पाउंड में भी होता है। तो उस तरीके से वो आगे पढ़ेंगे मात्रकों के अंदर। तो द्रव्यमान हो गया। सेकंड चीज़ अपने पास क्या आ जाती है, दूसरा जो आ जाता है लंबाई। लंबाई दूर है कि निकट है, ये लंबाई ये मीटर में हो जाता है ना, दस मीटर है कि बीस मीटर है, इस तरीके से। तीसरी जो इसके अंदर आ जाती है, तीसरी आ जाती है समय, टाइम, सेकंड में, मिनट में और घंटे में। लेकिन हम जो स्टडी करेंगे वो हमेशा जो टाइम की स्टडी करेंगे हम सेकंड में ही करेंगे। सेकंड इसका जो होता है वो मात्रक होता है, उसकी बात करेंगे, ठीक है। ये आपके पास टाइम आ जाता है। उसके बाद देखिए आ जाता है टेम्परेचर, यानी कि ताप। सात भौतिक राशि हैं, इनको याद कर लेना। मैं जैसे जैसे अभी बोल रहा हूँ इसको ध्यान से सुनते जाओ और इसको याद कर लेना अच्छे से। ताप, ताप को केल्विन में भी मापते हैं, डिग्री सेंटीग्रेड में भी मापते हैं, फ़ारेनहाइट में भी मापते हैं, र्यूमर में भी मापते हैं। अगले लेक्चर में ध्यान रखना, हम आने वाला तीसरा लेक्चर लगभग आएगा, उसमें हम चारों पैमानों की स्टडी करेंगे। केल्विन ताप को मापते हैं केल्विन में, इस पर एक क्वेश्चन पक्का आता है हर कंपटीशन में। डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलिए, केल्विन को फ़ारेनहाइट में बदलिए, फ़ारेनहाइट को डिग्री में बदलिए, र्यूमर में बदलिए। तो ये जो है ताप का जो ताप जो होता है मापने के जो पैमाने होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पास। उसके बाद आ जाता है तीव्रता या इंटेंसिटी। तो तीव्रता या इंटेंसिटी जो होती है उसको भी आप क्या करते हो, मापते हो। तीव्रता या इंटेंसिटी क्या होती है, कोई भी ऊर्जा, आपको मैं बता देता हूँ सिंपली, ऊर्जा जो होती है एक मीटर स्क्वायर का एरिया ले लो, उसके अंदर से एक सेकंड में जो ऊर्जा निकलती है वो होती है तीव्रता। ऊर्जा प्रति एकांक क्षेत्रफल प्रति सेकंड, एक सेकंड में एक मीटर स्क्वायर एरिया से जितनी ऊर्जा निकलती है वो तीव्रता होती है। फिलहाल आपको याद रखना तीव्रता, इसका मात्रक कैंडेला होता है, आगे पढ़ेंगे। फिर इसके बाद आता है विद्युत धारा, जिसको करंट कहते हो, विद्युत धारा करंट। उसके बाद पदार्थ की मात्रा, जिसको आप मोल के अंदर मापते हो। तो ये आपके पास क्या आ जाती हैं, ये आपके पास जनरली सात मूलभूत राशियाँ आ जाती हैं। तो इन सात मूलभूत राशियों को आप अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है, अच्छे से याद कर लीजिए। द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, तीव्रता, करंट, धारा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, पदार्थ की मात्रा, ठीक है। ये आपके पास सात मूलभूत राशियां हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद देखिए, अब ये मूलभूत राशियां मिलके कुछ राशियां बनाती हैं। जो मूलभूत राशियों से मिलकर बनती हैं उनको कहते हैं व्युत्पित। व्युत्पित का मतलब जो किसी से व्युत्पन्न हुई हैं, यानी कि जो मूलभूत राशियां जब आपस में जुड़ जाती हैं तो वो कुछ व्युत्पित करती हैं राशियां। तो वे भौतिक राशियां जो मूलभूत राशियों से मिलकर बनी होती हैं उनको कहते हैं व्युत्पित भौतिक राशियां। और ये क्या होती हैं, वेग, त्वरण, संवेग, बल, यानी कि ये सारी की सारी जो होती हैं, और भी होता है कोणीय संवेग, बल आघूर्ण, वो आगे हम पढ़ेंगे। तो ये जो सारी की सारी राशियां होती हैं ना, ये सारी की सारी राशियां किससे मिलकर बनी होती है, सात से ही मिलकर बनी होती है। यानी कि मूल इन सब का सात ही है, जड़ कह दो मूल कह दो, वो सात ही हैं जो ऊपर पड़ी हैं। उन सातों से आगे फिर बनती जाती हैं, उन सातों से आगे लाखों करोड़ों बना लो चाहे, तो ये तो लाखों करोड़ों ही होती है व्युत्पित तो, लेकिन मूल क्या है, सात होती हैं। समझ गए बात। अब देखिए मात्रक, अब मात्रक क्या होता है। अब कोई आपको कहे कि दूध लेके आना है बेटा, तो आप क्या कहो कि मम्मी मैं दो दूध ले आया, मम्मी मैं दस दूध ले आया, या पापा मैं ग्यारह चीनी ले आया, इसका कोई मतलब नहीं है। बताना पड़ेगा आपको कि मैं दो लीटर दूध ले आया, मैं दस लीटर दूध ले आया, मैं बारह किलो चीनी ले आया, मैं बारह ग्राम चीनी ले आया। समझ गए बात। तो ये जो ग्राम है, ये जो मीटर है, ये जो किलोमीटर है, ये जो किलोग्राम है, ये जो ये जो चीज़ें माप रहे हो आप, ये मात्रक होते हैं, यानी कि भौतिक राशियों की माप देता है। हमें क्या पता चलेगा दो क्या ले आया, तो दो हमें बताना पड़ेगा क्या है, किलोग्राम, ग्राम, दो मीटर, दो सेकंड, समय भी क्या, समय क्या, कोई आपको कहे कि कितने टाइम तक आपने पढ़ाई की, आप कहो मैंने दस पढ़ाई की, तो क्या दस पढ़ाई की, दस मिनट पढ़ाई की, दस सेकंड पढ़ाई की, तो वो जो होता है भौतिक राशियों की माप को देता है, उसको कहते हैं मात्रक। क्या कहते हैं, मात्रक कहते हैं उसको, ठीक है। तो मात्रक को इंग्लिश में यूनिट कहते हैं। तो हम अभी बात करने वाले हैं मात्रक के बारे में, ठीक है बेटा। तो मात्रक के बारे में बात करते हैं सिंपल।
तीन तरीके के मात्रक जनरली स्टडी किए जाते हैं जो आपको दिमाग में क्लियर रखना है। एक होता है सी जी एस, एक होता है एम के एस, एक होता है एफ पी एस। कुछ भी नहीं है, जनरली तीन चीज़ें हम पढ़ते हैं। एक तो पढ़ते हैं दूरी, तो दूरी को सेंटीमीटर में माप सकते हो, मीटर में माप सकते हो, फुट में माप सकते हो। दूसरी चीज़ हम क्या पढ़ते हैं दूरी के बाद, आपको भी पता है, दूरी के बाद आप द्रव्यमान पढ़ते हो, ग्राम में माप सकते हो, किलोग्राम में माप सकते हो, पाउंड में माप सकते हो, और समय को सेकंड सेकंड सेकंड, यानी कि तीनों में सी जी एस में एस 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 सेकंड को ही बताएगा। समय का मात्रक सेकंड ही रखना है हर जगह। कहीं भी क्वेश्चन में आपको घंटा दिया हो, एच आर दिया हो मतलब घंटा दिया हो, कहीं भी एम आई एन मिनट दिया हो, आपको उसको सेकंड में बदल लेना है। जैसे घंटे को सेकंड में बदलोगे तो साठ गुना साठ, मिनट को बदलोगे सेकंड में तो साठ, ठीक है, से गुना हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरी चीज़ यहाँ देखिए सी जी एस, सी जी एस मतलब centimetre gram second, M K S metre kilometre kilogram second, और F P S foot pound second. मात्रक तो उसी के हैं, देखो बस फ़र्क क्या कर दिया हमने, ये इतना ही फ़र्क कर दिया कि जो हमारा सेंटीमीटर है उसको मीटर में बदल दिया, फिर मी फिर उसको फुट में बदल दिया, ग्राम को किलोग्राम में, फिर किलोग्राम को पाउंड में, सेकंड सेकंड ही रहता है। तो ये तीन तरीके के मात्रक हैं जो आपको माइंड में क्लियर रखने हैं। अब देखिए मूलभूत राशियाँ और उनके क्या-क्या मात्रक हैं, ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। मैं आपको जनरली बता दूं, ये तीन आपको मेनली याद रखने हैं ऊपर वाले, बाकी नीचे वाले थोड़ा सा लर्न कर लेना, थोड़ा सा पढ़ लेना इनको, कई बार वो पूछ लेता है, लेकिन इम्पॉर्टेंट ये तीन ही हैं। इम्पॉर्टेंट क्या है, ये तीन ही हैं जो आपको याद रखने हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले देखिए द्रव्यमान। द्रव्यमान जो होता है उसको आप हमेशा किससे बनाते हो, द्रव्यमान को कैपिटल एम से लिखते हैं। किससे लिखते हैं? द्रव्यमान को आप कैपिटल एम से लिखते हो, और द्रव्यमान को कैपिटल एम से लिखने के बाद उसका मात्रक होता है किलोग्राम। द्रव्यमान को कैपिटल एम से लिखते हो उसका मात्रक किलोग्राम होता है। और आपको पता है ग्राम भी होता है और एक और होता है पाउंड। आपको किलोग्राम याद रखना है क्योंकि मैंने यहाँ लिखा है एम के एस, एम के एस मात्रक लिख रहा हूँ, मीटर किलोग्राम सेकंड वाले। लंबाई को एल से लिखते हैं, कैपिटल एल से मीटर में मापते हैं। समय को कैपिटल टी और स्मॉल टी दोनों से लिखते हैं, सेकंड में मापते हैं। ताप को कैपिटल टी से लिखते हैं, kelvin, degree centigrade, Réaumur, Fahrenheit मैंने बताया आपको। लेकिन मैं एम के एस मात्रक की बात कर रहा हूँ तो उसमें कैल्विन ही लेके चलेंगे। समझ आ रही है बात? तो अब आपको मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो ये सारी चीज़ें आगे फिर जैसे अब ताप का पैमाने जो है वो हम पढ़ेंगे सारे, क्योंकि उसमें से एक क्वेश्चन पक्का आता है। तीव्रता आई से लिखते हैं इसको भी, इसका कैंडेला मात्रक है। देखिए समय और ताप को सेम सिंबल है तो कोई दिक्कत नहीं है, पहला पहला वर्ड लेना टी टी। तीव्रता में इंटेंसिटी आई ले लिया। विद्युत धारा को भी आई से लिखते हैं, तीव्रता का मात्रक भाई याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पेपरों में पूछा जाता है। तीव्रता का मात्रक क्या होता है? कैंडेला होता है। तीव्रता का मात्रक क्या होता है? कैंडेला होता है। ये अपने माइंड के अंदर आप फिक्स कर लीजिए, तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है। उसके बाद देखिए विद्युत धारा आई से लिखते हैं, मात्रक एम्पियर होता है। पदार्थ की मात्रा को मोल या स्मॉल एन से लिखते हैं, इसका मात्रक मोल होता है। ठीक है, पदार्थ की मात्रा के बारे में भी स्टडी करेंगे अगले लेक्चर में। फिलहाल हम यहाँ पे केवल इनको पढ़ रहे हैं कि राशियाँ हैं कौन-कौन सी, तो आपको इतना ध्यान रखना है ये मूलभूत राशियाँ हैं सात, इसका रट्टा मार लो, ये इनके संकेत हैं और ये इनके मात्रक हैं, ये आपको कम से कम याद होना ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जब हम स्टडी करते हैं मैथ की या साइंस की तो उसमें कुछ चीज़ें आती हैं जो आर्ट्स के बच्चों को जनरली बहुत ही कंफ्यूज करती हैं। देखिए दस की पावर है माइनस एक, इसको लिख सकते हैं एक बटा दस की पावर प्लस एक, यानी कि दस की पावर या किसी भी नंबर की पावर ए, ए लिख दिया नंबर ए का मतलब कोई भी एक, दो, बारह, पच्चीस जो भी, उसकी पावर जो भी माइनस में होती है या प्लस में होती है, जैसे माइनस एक की पावर माइनस सात है तो उसको एक बटे एक की पावर सात लिख सकता हूँ प्लस में। जब वो ऊपर से नीचे अंश से हर में या हर से अंश में जाता है ना, नॉमिनेटर से डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर से नॉमिनेटर, तो उसका साइन चेंज हो जाता है। अब दो की पावर आठ है, जब नीचे लेके जाओगे वो दो की पावर माइनस आठ हो जाएगी। अब बारह, अब इस तरीके से समझ गए बात आप, जैसे बारह की पावर कुछ भी है यहाँ पे, चलो वो मिक्स हो गया सारा। अब देखो दस की पावर नीचे चला गया, एक बटा दस होता है जीरो पॉइंट एक, और इसका नाम होता है, कहीं भी आपको दस की पावर माइनस एक मिले उसका मतलब ज़ीरो पॉइंट एक होता है, उसका नाम होता है deci, D E C I, deci. यानी कि कोई आपको कहे एक डेसीमीटर, डी एम से लिखूंगा, एक डेसीमीटर, इसका मतलब होता है दस की पा एक बटा दस मीटर, सीधी सी बात है। या दस की पावर माइनस एक मीटर, इसका मतलब क्या होता है दस की पावर <clears throat> माइनस एक मीटर, डेसी का मतलब हो गया। फिर देखिए दस की पावर माइनस दो, दस की पावर माइनस दो को लिखते हैं एक बटे दस की स्क्वायर, क्योंकि ऊपर माइनस दो था नीचे जाके प्लस का दो हो गया। अब ऐसे ही अगर ऊपर प्लस का दो है नीचे जाके वो क्या हो जाएगा माइनस का दो हो जाएगा। तो यही होता है, बस साइन बदल जाता है, समझ गए। तो ये क्या आ जाएगा, जैसे ये देखो दस की पावर बीस लिखा है, एक बटे दस की पावर माइनस बीस हो गया, ठीक समझे। अब वही चीज़ हम लिख रहे हैं, माइनस दो जो होता है वो एक बटे दस की दो, दस की पावर दो होता है सौ, दस गुणा दस, एक की बटा सौ, एक बटा सौ होता है जीरो पॉइंट जीरो एक, इसको कहते हैं centi, C E N T, centi, इसको सेंटी कहते हैं दस की पावर माइनस दो को। एक को डेसी, दो को सेंटी, फिर दस की पावर माइनस तीन मतलब एक बटा दस की पावर तीन, एक बटा दस गुणा दस गुणा दस, एक जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक, इसको कहते हैं मिली, इसको एम से लिखते हैं मिली, सेंटी को स्मॉल सी से लिखते हैं, और डेसी को जैसे कोई कहे एक सेंटीमीटर, इसका मतलब दस की पावर माइनस दो, सेंटी को लिख दिया और मीटर पड़ा है, दस की पावर माइनस दो मीटर, समझ गए। सेंटी का मतलब दस की पावर माइनस दो। फिर आ गया दस की पावर माइनस छः, इसको कहते हैं माइक्रो, दस की पावर माइनस नौ नैनो, समझ रही हो बात, ये आ जाता है। उसके बाद देखिए दस की पावर आपके पास आ जाता है प्लस में तीन, मतलब हज़ार होता है दस की पावर तीन, दस गुणा दस गुणा दस बराबर दस की पावर तीन हो जाता है, मतलब हज़ार। और ये क्या होता है किलो, दस की पावर तीन या हज़ार क्या होता है किलो। जैसे कोई कहे एक किलोग्राम, तो इसका मतलब क्या है हज़ार ग्राम, हज़ार ग्राम, ठीक है, तो हज़ार होता है किलो का मतलब। उसके बाद देखिए दस की पावर छः होता है मेगा, जैसे आप शक्ति को मापते हो ना, एक मेगावाट शक्ति, एक मेगावाट, इसका मतलब होता है दस मेगावाट लिखा है मैंने, दस मेगावाट का मतलब दस गुणा दस की पावर छः वाट, समझ गए बात, दस की पावर छः यानी कि एक के पीछे छः जीरो। फिर दस की पावर नौ जो होता है उसको कहते हैं गीगा, गीगा दस की पावर नौ को, जैसे गीगा वाट की बात करते हो ना, तो उसको क्या कहते हैं गीगा। उसके बाद देखिए ये कुछ रूल हैं, जैसे नीचे गया तो चेंज हो गया। अब को, कोई भी दस की पावर, जैसे ए की पावर बी और गुणा ए की पावर सी, अब आधार सेम है ये, तो उसको ए की पावर बी प्लस सी लिख सकते हो। कैसे, जैसे ए दस की पावर दो गुणा दस की पावर आपने दस कर दिया तो उसको लिख सकते हो दस की पावर दो प्लस दस, मतलब दस की पावर बारह लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि घातें जो होती हैं वो जुड़ जाती हैं आधार समान होने पे। आधार तो यहाँ भी समान है, ए की पावर बी बटे ए की पावर सी। अब देखो ए की पावर सी जब ऊपर जाएगा तो वो हो जाएगा ए की पावर माइनस का सी, तो यहाँ जुड़ेंगे, वैसे तो जुड़ ही रहे हैं क्योंकि वो माइनस का है तो माइनस हो रहा है, ए की पावर बी माइनस सी। कहने का मतलब अगर आपके पास है आठ की पावर ऊपर नौ, आठ की पावर घात नौ, जस्ट वन मिनट, आठ की घात आपके पास नौ है और फिर नीचे आठ की घात सात है, तो आप क्या लिखोगे, आठ की घात नौ गुणा आठ की घात माइनस का सात, ये आ जाएगा आठ की घात नौ माइनस सात, समझ गए बात। तो दो बच गई आठ की घात, आठ की घात दो। और वैसे भी आपको पता है जब यहाँ पे इसको ओपन करोगे तो आठ को नौ बार लिखोगे, आठ गुणा आठ गुणा, और बटे में क्या लिखोगे, आठ को सात बार लिखोगे, आठ गुणा आठ, तो सात तो कट जाएंगे ऊपर, ऊपर दो बचेंगे और वही यहाँ बचा है, वही यहाँ बचा है। उसके बाद देखिए जनरल रूल हो गए। फिर देखिए एक चीज़ आपको समझनी है, एक लीटर में होते हैं एक सेंटीमीटर क्यूब।
एक सेंटीमीटर क्यूब एक लीटर को कहते हैं और एक लीटर में एक सेंटीमीटर क्यूब का मतलब समझते हैं। एक मीटर होता है, आपको पता है अब सौ सेंटीमीटर, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। अब दोनों तरफ एक मीटर एक मीटर का गुणा कर दो तो सौ सेंटीमीटर सौ सेंटीमीटर का गुणा हो जाएगा, यानी कि एक मीटर गुणा एक मीटर करोगे तो पहले एक मीटर को क्या लिखोगे, सौ सेंटीमीटर, दूसरे एक मीटर को फिर क्या लिखोगे, सौ सेंटीमीटर, तो दस की पावर दो, दस की पावर दो सेंटीमीटर ये ऐसे लिखा जाएगा। अब जब तीसरी बार, अब जब तीसरी बार एक मीटर को और गुणा करोगे तो इधर तीसरी बार सौ सेंटीमीटर फिर गुणा हो जाएगा, तो ये तो क्या बन गया, मीटर गुणा मीटर, एक गुणा एक गुणा एक मीटर, यानी कि ये क्या बन गया, एक मीटर की पावर तीन बन गया, क्योंकि मीटर तीन बार आ गया। और जब इसको पढ़ेंगे तो सौ गुणा सौ गुणा सौ centimetre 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 cube, यानी कि जो मैं बता रहा हूँ ये बन गया। सौ को दस की पावर दो लिख रहे हैं, दस की पावर दस ये बन गया, ये हो गया दस की पावर दो प्लस दो प्लस दो छः हो गई, तो एक मीटर की पावर तीन होता है दस की पावर छः सेंटीमीटर की पावर तीन। एक मीटर क्यूब होता है दस की पावर छः सेंटीमीटर क्यूब, समझ गए बात, ये आ जाता है। तो अब एक सेंटीमीटर क्यूब निकालना है तो सीधी सी बात है, दोनों तरफ आप भाग देना दस की पावर छः का, यानी कि एक मीटर क्यूब कितना है, दस की पावर छः सेंटीमीटर क्यूब। अब दोनों तरफ क्या कर दो, जरा ध्यान देना, यहाँ भाग दे दो दस की पावर छः का, यहाँ भी भाग दे दो दस की पावर छः का, तो बहुत ही आराम से आपको समझ आ गया कि ये दस की पावर छः इससे कट जाएगी, तो क्या बचेगा, एक सेंटीमीटर, ये तो एक बच गया, यानी कि ये तो बच गया एक सेंटीमीटर क्यूब, किसके बराबर हो गया, एक बटा दस की पावर छः मीटर क्यूब। और एक बटा दस की पावर छः का मतलब जब ऊपर जाएगा दस की पावर माइनस छः हो जाएगा, इसका मतलब ये क्या बन गया, एक सेंटीमीटर क्यूब होता है दस की पावर माइनस छः मीटर क्यूब, यानी कि एक लीटर होता है दस की पावर माइनस छः मीटर क्यूब। चाहे तो आप इसको डायरेक्ट याद रख सकते हो, और एक लीटर होता है एक सेंटीमीटर क्यूब। तो दोस्तों ये आज आज का आपका लेक्चर था। हम फिर से आपको बता दें, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और आगे आने वाली वीडियोस का अपडेट मिलता रहे उसके लिए आप बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और दोस्तों इसके नोट्स जो हैं आपको हमने पहले भी बताया है कि telegram ग्रुप पे अवेलेबल होंगे, या नंबर है हमारा, उस व्हाट्सएप नंबर पे अगर आप मैसेज करो तो वहाँ से भी नोट्स मिलेंगे। कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, या व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज करके डाउट पूछ सकते हैं, आपको जवाब दिया जाएगा। और इसके जो नोट्स, जो ये अभी लेक्चर चल रहा है, जो भी लेक्चर हम करवा रहे हैं उसके जो नोट्स हैं वो आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे।
हर लेक्चर के अपडेट अप टू डेट, तो आप लोग हमारा telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए और दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहिए। ये हमारा आज का लेक्चर था, इसको थोड़ा फिर से देख लो। भौतिक राशियाँ आज हमने पढ़ी हैं, ठीक है, गुण को बताती हैं जो भौतिक राशियाँ होती हैं। आपको बस इतना याद रखना है, सात भौतिक राशियाँ हैं मूलभूत, सातों के आपको नाम और सातों के जो मात्रक हमने पढ़े हैं ये वाले, वो आपको अपने माइंड के अंदर ये चीज़ क्लियर रखनी है, चार्ट आपको याद होना चाहिए। फिर कुछ रूल्स जो नीचे पड़े हैं डेसी डेका, और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एक लीटर बराबर एक सेंटीमीटर क्यूब होता है, उसको ये लिखते हैं। तो दोस्तों आपको अगर अच्छा लगा हो लेक्चर तो शेयर भी ज़रूर करिए दोस्तों के साथ। धन्यवाद।